नमस्कार दोस्तों मुकेश गुपता जैपुर से बात कर रहा हूँ दोस्तों आज की परीचर्चा का विश्य है न्याई पालिका में जो भी कुछ घटना गरम हमें पिछले दुनों में देखने को मिला है सर्वोच नहले में तो क्या सर्वोच नहले में या फिर नयाई पालिका में जो भी कुछ हो रहा है क्या सब ठीक ठाक है या फिर कहीं कुछ गड़बड हमें लग रही है तो जाहिर जी बात है काफी कुछ हमें वर्तमान नयाई पालिका में कुछ गलत दिखाई पड़ रहा है, मैसूस भी हो रहा है, और काफी मेडिया में इस बात के चर्चा भी है। तिका हुआ है, उसमें नयाई पालिका में एक भूचाल के इस्तती हाली में कुछ जो घटना करम हुआ, उससे आई हुई है। और एक बड़ा ही गलत मेसेज, एक इस्तनी विश्वसनी है, जो महत्योपौन संस्ता हमारी नयाई पालिका सर्वोच्य नयाईल है, जिस पर की भारत की जनता का पूरा-पूरा विश्वास था, उसको एक बहुत बड़ा आगात लगा है। अब हमें देखेंगे कि जो इस मामले के और भारती है, जो सर्वोच्य नयाईले नयाई पालिका में, जो काफी कुछ चल रहा है, उनको सबको थोड़ा विश्वत रूप चे देखेंगे, लेकिन अभी जो ये बात उबर के सामने आई है, और चार जो वरिश्ट नयाईदी सर्वोच्य नयले के, जिसमें जिस्टिस चिलमेश्वर, रंजन गोगई और लोकेस नूपूर और एक जोसेफ कुरियन, तो मदन लूपूर है, ये चार नयाईदीस, जो वरिश्ट नयाईदीस हैं, इन्होंने प्रेस कॉनफरेंस की और ये राश्टर को बताया कि नयाईपालिका में ये सर्वोच्य नयले में जो भी कुछ चल रहा है हाली में, वो सही नहीं चल रहा है, ये तो खेर हमें काफी टाइम से महसूस हो रहा था कि बिलकुल, कि वर्तबान में जो सर्वोच्य नयले है, वो काफी एक तरह से नयाईदीस की नाम पर, काफी कु अन्रेस्टेंडिंग विभिन नेधिसों में हम काफी विभिन जो कैसेज उनके निर्ने से मैसूस कर भी पा रहे थे जो कि मीडिया में विभिन आर्टिकल्स के द्वारा हमको ये मिल भी रहा था लेकिन अब मुझे लगता है कि ये जो इस्टती इतनी ज़्यादा हुई कि उन नेधिसों को आपनली पहली बार एक आना पड़ा और जहिर सी बात है कि उनको पता था कि हम अगर मीडिया में जाकर ये साब बात बोलेंगे तो ये कोई बड़े ही महतुपन और एतिहासिक कदम हमारा होगा लेकिन फिर भी उन्होंने ऐसा किया क्योंकि उनको शायद कोई रस्ता और कुछ सही लगा नहीं आला कि और कुछ रस्ते हो सकते थे लेकिन फिर भी उन्होंने ये रस्ता चुना अब उसमें जो दो तीन बाते प्रमुक रूप से उन्होंने अपनी जो पूरी बात में कही जो उनको लगी कि वर्तमान में जो CGI है एक तरह से Chief Justice of India है नई मुर्थी दीपक मिश्रा तो वो बड़े ही एक तरह से स्वेच्छे तारी तरीके से उनके शब्दों में कि स्वेच्छे तारी तरीके से वो कुछ सर्वोचे नेले के जो विविन जो गती विदि हैं उनको हिंडल कर रहे हैं उन्हें जो तीन बातИ उनुने कही उन्हें कही संकिर्ड जो उन्होंने प्रश्ण उठाया उनकी पूरी बात में लगी तो उनका एक दूसरा यह था कि जो भी वर्त्मान में जो मुख्यन एदिस है उनके द्वारा जो कौन सा केस कौन सी बैंस में सुना जाएगा कौन सा उसका निर्णे होगा इस बात का निर्णे करना तो 1998 के जो सुप्रीम कोड के फ्रेसले से जो डिसाइड हुआ था कि जो सी जे आई हैं वो मास्टर ओफ रोश्टर होंगे लेकिन कुछ रूल्स और रेगुलेशन को फॉलो करते हुए वे बिलकुल डिसाइड करेंगे कि कौन सा जो केस है वो किस बैंस में किस कंट्रीट में उस जो केस कौन सी बैंस में जी अपनी स्वेच वो उस रूल्स रेगुलेशन को उसमें काफी वो उसमें उनको तोड रहे थे तो ये एक उनको गलत लग रहा था एक उनों का जो प्रश्न था महत्तुपूर्ण कि बहुत सारे जो कई ऐसे जो राजनितिक और रूप से संदिग मामले जिनका की बहुती दूरगामी असर भारती राजनिती पर और भारती लोकतंतर पर पढ़ने वाले हैं ऐसे जो संदिग्द मामले हैं राजनितिक दसी से भी उन मामलों को भी बहुत जूनियर जो जज हैं सरवो चिनैले में उनको वो सोप रहे हैं सीनियर जजों को दर किनार करके और वो जूनियर ज़़ूं को अपनी जो इच्छा से वो ऐसे मामलों को भी सोप रहे हैं जब कि उनके पास कब अनुभव हुआ है और वरिष्ट कही नयदिसा उनके पास जादा अनुभव हुआ है तो उनको सोप नहीं है थे तो इन सब इन जो दो-तीन इन बातों से बिल्कुल साफ लग रहा है कि कहीं कहीं जो विभिन नैदिसों में एक तरह से जो उनमें सामनजिस का भाव और उनमें कहीं कहीं बहुत ज्यादा गड़बड सर्वोचे नैले में लग रहा है अब अलगी ये बहुती शर्मनाक और बहुती कम से कम घटनागरा में पुरा ब कम से कम भारतिये लोकतंत्र के लिए और भारत के लिए भारतिये जनता का जो सर्वोचे नैले के परती विश्वास है उसके लिए लेकिन जो भी हुआ है खैर अलगी अच्छा नहीं हुआ है लेकिन कहीं कहीं इस से ये तो इस पस्ट है कि सब कुछ सही चल नहीं रहा है सर् पिछले दुरों में कई ऐसे निर्णे रहे, कई ऐसे मामले रहे, जिन से ये जो हो जाया differences जो विभिन नैधीसों में थे, और जिससे ये चार वरिष्ट नैधीस, जो एक तरह से खफा लग रहे हैं, वर्तमान, CJI से, तो वो दो-तीन मामलों का मैं जिक्र यहाँ पर करना चाहूँगा, कि जिससे ये differences कुछ ज़्यादा बड़े, अलाकि मामले कहीं हैं, लेकिन जो दो-तीन महत्यों पुर्ण मामले हैं, उनका जरूर मैं डिसक्र यहाँ करना चाहूँगा, कि एक तो जो परसाद मेडिकल इंस्टिटूट वाला मामला, और दूसरा एक जो NJAC में जो MOU वाली बात थी, एक उसको लेकर और एक जस्चिस लोया की जो मरत्य हुई, उसको लेकर, मैं संगसे पर बताना सब्गा कि जो परसाद मेडिकल इंस्टिटूट वाला मामला तो जो एक लखनाओं में परसाद मेडिकल इंस्टिटूट ये है और जिस पर की मेडिकल काउंसिल ओफ इंडिया ने परतीबंद लगा दिया था, उसको ब्लेक लिस्ट कर दिया था, तो उसमें लेकिन उस मामले को फिर परसाद इंस्टिटूट ने याचिका लगाई थी उनक लेकिन इसमें एक महतुपन आरोप ये लगा कि इसके लिए उन्होंने कुछ जो नए धिसों को या उस समय कुछ अपने भ्रश्चाचार के द्वारा अपने पक्ष में फैसला लाने की कोशिस की, अलाकि हो थाबित नहीं हुआ, एक आशंका जाहिर की गई, अलाकि CBI को ये मामला कुछ पता लगा और इसकी जांच भी उन्होंने एक तरह से करवाई, FIR दस्विक की थी, और उस समय जो सुनवाई, सुप्रिम कोट में, जो की गई थी, चल रही थी मतलब, इस मामले को लेकर, और ये जो उस समय का, उस समय जो ये दीपक वर्तमान में जो CGI हैं, इन हुए थे, एपरतेक्स रूप से, सीधा-सीधा कोई आरूप उनपर नहीं था, लेकिन अभी जो वरिष्ट वकील हैं, जो परसांद भूसरन काफी, तो उन्होंने एक ये आचिका लगाई थी, कि उस मामले की दुबारा एक निस्पक्स जांच करवाई जाए, क्योंकि जिस आई जस्टिस जो दीपक मिसरा ने ये कहा कि ये निर्ने मुझे करना है, क्योंकि ये शक्ति मेरे पास है, कि कौन सा मामला कौन से बैंच में जाएगा, तो उन्होंने उस मामले को दूसरी बैंच को सोपा, और जबकि इन नहीं आधिसों का ये कहना था कि ये, क्योंकि उनको इसमें हस्तक्षिब नहीं करना चाहिए था, और ये एक मतलब गलत था एक नियाए की द्रसी से, लेकिन फिर भी उन्होंने दूसरी एक जजों की पीट को ये मामला दिया, और उस पीट ने फिर ये खारिच भी कर दिया कि नहीं, इसकी जाच करवाने की कोई जरूत हैं, तो कहिन कहिन एक तो ये मामला था, दूसरा एक मामला जो की NJAC जो 99 सम्विधान संसोदन करके बारा सरकार के द्वारा, जो नियाए 200 की नियुक्ती के लेकर एक राश्ट्रे आयोग का गठन किया गया था, उसको की ऐस सम्विधानी घोशित कर दिया गया था, पी, के द्वारा एक सुझाओ की मांग की थी, सर्वोचिन एले कि सरकार को सुझाओ दे सकती है, वर्तमान जो कोलेजियम सिस्टम है, इसमें सुधार करने के लिए, लेकिन वो NJAC को तो उन्होंने खारिश कर दिया था, तो उस मामले को फिर उसमें सरकार ये चाहती थी कि ह हमें वीटो पावर दिया जाए, कि जो भी कोलेजियम जो नियादिसों की नियुक्ति के लिए सिफारिश करे, उसे हम राष्टे सुरक्षा के आधार पर उन नियादिसों की, किसी भी नियादिस के नाम पर हम वीटो कर सके, लेकिन ये पावर देने के लिए समयधनिक पिट जो पीट के द्वारा वापस विचार करने के लिए मामला दिया तो इस बात के से भी यह जो चारों नयदी से यह इसको गलत मान रहे थे कि जब एक सम्वेधानिक पीट के द्वारा मना कर दिया गया कि नहीं वो वीटो पावर नहीं दिया जा सकता तो फिर कैसे उस मामले को द लोया ये एक्सुली में उस मामले के निर्ने समझेर की जो हत्या हुई थी, sorry मतलब इनकी जो मृत्तिव हुई थी, तो इनके परिवार वालों ने ये आशंका जता ही, कि कुछ संदिक्द जो इनकी जो मृत्तिव है, वो संदिक्द आलातों में हुई है, क्योंकि ये बहुत महत्तुपूंट सोहराबृत दिन केस है, जिसमें की वर्तबान जो बीजेपी के जो अज्यक्स है, अमिज शाह, वो उस मामले से उन पर आरोप है, कुछ जुड़े हुए हैं वो, और उनके परिवार वालों ने ये आरोप लगाए था, कि जो इनके हत्या हुई है, वो कहिन कहिन कुछ ऐसा मामला था कि उन पर कुछ दबाव था, प्रेसर था, और उन पर कुछ एक उस मामले के नहीत पक्स के द्वारा, इन पर प्रेसर था, पैसे की कुछ दबाव भी डाला जा रहा था, तो कहने का ताथ पर यह कि उनका यह आरोप यह था कि अलकि यह मामला लगबग 2-3 साल पुराना था लेकिन मतलब यूं कि वो जो भै उन पर आरोप लगा और उनको जो भै उनकी जो हत्या हुई है वो संदिक्द तरीके से हुई है यह अब 2-3 साल बाद यह एक तरह से उनके परिवार वालों ने यह का कि इनकी एक वापस से सही तरीके से जांच की जाए कि उनकी जो मृत्ति हुई है वो बड़े संदिक्द हालातों में हुई है और इसकी प्रपर निस्वक से एक तरह से जांच करवाई जाए तो यह इस मामले को भी इस मामले पर भी एक तरह से पिर जजों की पीट को ये मामला सुनवाई के लिए दिया जबकि इन जो चारों नहाधिसों का ये था कि क्योंकि एक बहुती महतुपूर्ण ये राजनितिक रूप से संदिक्द मामला था काफी दूर गामी असर इससे हो सकता था तो ऐसे मामले को एक कहिन कहिन उन जजों को जो की एक निश्चित विचारदारा से जुड़े हुए हैं ऐसे नहाधिसों को इस मामले की सुनवाई का अधिकार मतलब एक तरसे दिया गया तो को सोपा गया और जबकि वरिष्ट नहाधिसों को इसमें एक तरसे दर किनार किया गया तो ये दो तीन मामले थे कि जिसे की पिछले दिनों में काफी डिफरेंसेज जो इन विभीन नियादिसों के बीच रहे अब ये वास्तों में देखा जाए तो मतलब इस पूरे घटना करम से ये तो कन्फरम है ये तो इस पर पता लग रहा है कि ये जो सरवोच नैले में जो भी कुछ चल रहा है वो सही तो नहीं चल रहा है अब लेकिन प्रशनी यहां पर ये है कि जो इन चारों नैदिसों ने जो किया इन सब से निपटने के लिए या जो अपनी बात रखने के लिए जो तरीका अपनाया कि आनन फानन में एक तरह से प्रेस कॉन्फरेंस करके और अपनी बात इतनी ओपल ली जो कि कि फिर जब माम कुछ हम यह भी मान रहे हैं कि यह सब कुछ सर्वोची नैले में सही भी नहीं चल रहा तो कहिन कहिन इनकी जो भी मजबूरी रही होगी आला कि इन एदिसों ने कहा कि हमने जो सीजी आई से हम ने मिले भी हम और हमने चिट्टी भी उनको लिखी कि यह जो रस्ता चुना तो अलगी मेरे द्रस्तिस में रस्ते और भी थे उनको एक ओपनली इस तरीके से यह जो बात नहीं रखनी चाहिए थी सबसे में बात यह ने कि एक सर्वोची नैले ही एक मात्र अभी आज भारतिय लोकतंत्र में हम कहें तो नियाईपालिका पर आज भी आज ठीका हुआ नहीं है आज वो काफी एक तरह से उनसे विश्वास हुड़ चुका है एक न्याईपालिका से आज बचिये तो एक इतने विशाल लोकतंत्र में इसने मजबूत लोकतंत्र में अगर मान लीजिए एक जिस सिस्तम पे विश्वास बना हुआ हुआ है पूरा हम मान रहे हैं कि बिल्कुष सब कुछ सही नहीं है लेकिं उनका ये तरीका भी सही नहीं था कि उन्हें कम से कम एक तरह से जो इंटर्नल जो प्रोसेस सर्वोच नहले में था उनके द्वारा एक सभी नहादिसों को एक मिटिंग बुलानी चाहिए थी कि और एक सभी नैयदिसों में विचार विमर्ज करके अपने जो मध्धे जो डिफरेंसेज थे अलगी इस पर CGI को भी कम से कम ध्यान देना चाहिए था और उन डिफरेंसेज को मिटाना चाहिए था बाचीत के द्वारा आपसे और इसके कई तरीके हो सकते थे लेकिन ऐसा नहीं किया तो openly तो ये फिर इतना भूचाल तो आना ही था फिर लेकिन ये जो भी हुआ सही नहीं हुआ अब बात यह है कि ये जो न्याई पालिका में गड़बड चल रहा है वो काफी टाइम से खेर चल रहा है क्योंकि हम देख रहे हैं कि जब से न्याई पालिका का कॉंसेप्ट आया है इसके बाद भी हम देख रहे हैं कि जो न्याई पालिका है वो काफी सम्विधान से भी परे एक तरह सम्विधान से भी उपर अपने आपको मानने लगी है जबकि हमारे यहांपर नियाईक सर्वोचिता का कॉंसेप्ट नी है, हमारे यहांपर ने विधाई सर्वोचिता है, ने नियाईक सर्वोचिता है, हमारे यहांपर सर्वोचित सम्वीधान है, और विधाईका और नियाईपालिका जो बिलकुल और कारीपालिका सब हमारे वो पिछले दुन में नियाइक सक्रीटा के नाम पर हम देख रहे हैं कि वेवस्ताफिका की काम भी कर रही है, कई कानून भी वो बना रही है, कई आदिस भी दे रही है, जबकि सेप्रिशन और पावर के रूल्स को भी वो फॉलो नहीं कर रही है, जबकि हमारे आपर तीनों जो अंग है, सरकार के, इन तीनों अंगों के अपने अपने काम है, लेकिन कहिन कहिन, हम चाहे अभी पिछले दुन में कई मामले ऐसे रहे, कि जहां नियाइपाली के अपने जो निर्नेों को बजलते भी रहे हैं, उसके अलावा कई ऐसे अतियासी, कई ऐसे निर्ने दिये और विशेश रूप से नियाई पालिका अपने आपको सर्वोच मानती रही है जैसे भी हम NJSC के मामले को देखें तो नियादिसों के नियुक्ति वाले मामले को किस प्रकार जो संसर्द ने इतने महत्वपुन बिलको पारित करके भेजार उसको ऐस समयधानी गोशित कर दिया तो इसके लिए तो मैंने पहले भी एक आडियो में हमने इस पर discuss किया था तो मेरी दिस्टी में वो व्यूक्त गलत था क्योंकि ये दुनिया में कहीं भी ऐसा नहीं है कि जहां नियादिसों के नियुक्ति सुएम नियादिस ही करते हो लेकिन एक मात्र यहीं है अलागि फिर कोलेजियम सिस्टम में कुछ कमी है लेकिन इसके लिए मेमरेंडम और प्रोसीजर की उन्होंने बात की कुछ जाओ दिया जा सकता सरकार के द्वारा तो वो लेकिन उन्होंने जो NJAC को तो नहीं माना जो राश्ट्रियन एक नियुक्ति आयोग का जो उसको तो ऐस सम्वेधान पर रोक लगाने वाला निर्णा रहा और कई ऐसे मौली का दिकार समने निर्णे बहुत सारे ऐसे निर्णे हैं कि जहां पर कहीन कहीन ऐसे लगा है कि जो काम जो काम होना तो जो काम कारीपालिका और विधाय को करना चाहिए था लेकिन वो नियाएपालिका कर रही है नेक सक लिखा को तो करना ही पड़ेगा एक लोगता अंतर को बचाने के लिए तो वो सारी बाते हैं लेकिन कहिन कहिन मुझे लगता है कि अब बहुत कुछ हो चुका लेकिन एक नैग सकरीता की नाम पर जो कि आला की भारती सम्विधान में कहीं भी नैग सकरीता का कॉंसेप्ट सिधे सिधे कहीं है नहीं लेकिन फिर भी नैग सकरीता को अपनाया गया लेकिन कहीं कहीं सीमा तो होनी चीए एक बाउंडेशन तो होना चीए ये सीमा रेका तवने चीह कि न्याईपलिका किस अदध क्या सकती है ये तो हईनी क्योंकि सभिधान में जो सेप्रशन और पावर है उसका कहिन कहीं न्याईपलिका उलंगन कर रही है तो ये न्याईपलिका को सोचना पड़ेगा अभी हम देखते हैं कि जो पारदर्शिता और जवाब देटा की बात आती है तो वो राजनितिक दलों पर सरकार पर कारीपालिका विधाई का पर तो वो पारदर्शिता और जवाब देटा की बात करती है लेकिन नियाईपालिका स्वेम अपनी पारदर्शिता और जवाब द अपने आपको एक तरह से तानाशा या स्वच अचारी करने के दिसा में जो सरवोची नेल है बढ़ चला है और एक नवीन प्रवर्ती जो नहीं संस्कृती हमको यह देखने को मिल रही है और एक आला की नाइक सक्रियता कॉंसेप्ट बहुत अच्छा था लेकिन कहीं कहीं उस दलों को भी देखना पड़ेगा क्योंकि उनमें भी एक जुर्ता लानी पड़ेगी एक दबाव तो रखना ही पड़ेगा क्योंकि अगर माल लीजे आज तक के इतियास में कई बर्शाचार के ऐसे नहादीसों पर मामले आए कई ऐसे लेकिन किसी भी नहादीस के खिलाप मह हमको कोई हटाने वाला है नहीं तो वो इस तरीके से वो गैर जिम्मे जाराना रवाया एक तरफ से देखा जा रहा है तो तरीका मिलकुल सही नहीं था तो काफी सुधार की जरूत है इसमें और लेकिन जो भी कुछ हुआ वो सही नहीं हुआ लेकिन फिर भी हम इस रूप में देखें तो इसके लिए कुछ नहीं कुछ कदम उठाने पड़ेंगे आला कि अभी कल एक भार काउंसिल ओफ इंडिया कि द्वारा कुछ एक साथ सतसी एक जो एड़ोकेटर है वो बाचित कुछ करेंगे अब इस मामले को सुल जाएंगे और कहिन कहिन जो नहीं पलिका की जो विश्वस नहीं आता है सरवच नहीं लेप की जो विश्वस नहीं आता है उसको बनाई रखने में और नहीं दीसों क के बीच जो विभिन डिफरेंसेज आये हैं जो आपसी जो एविश्वास रहा है कहिन-कहिन उनको खत्म करने पर जोड़ दिया जाएगा और कहिन-कहिन मुझे लगता है कि दीपक मिस्रा, CGI साबको भी एक तरह से एक मिटिंग बुलानी चाहिए और जो भी विभिन जो नैद लग मुखी ने अदिश हैं, CGI है, वो सर्वोच नहीं है, वो सबके समानी है, लेकिन हाँ प्रसम है, लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि वो उन सबसे ऊपर हैं, ऐसा नहीं है, और इन चारो जिजों की भी गलती रही है कि इन्होंने जो भी तरीका अपना है, वो सही तरीका नहीं है, और कहीं कहीं एक वैचारिक जो मदवेद के कारण या और कोई कारण रहे होंगे, उन्होंने ऐसा किया, तो वो बिलकुल तरीका सही नहीं है, कम से कम भारतिये न्याई पालिका के लिए, भारतिये लोकतंतर के लिए, तो काफी इसके सुधार की जरुत है, और सरक प्रवाइब नियाई पालिका को ही अपने अंदर जो भी कुछ गरबड़ हो रहा है उसको सही सुधार करने के आवशकता है और उन्डिफ्रेसेश मिटाने के आवशकता है और कहीं कहीं जो पारदर्शिता और जवाई जवाब दहिता पर अब काम कम से कम सरवोची नहीं लको करना पड़ेगा नहीं इसका इफेक्ट कहीं अब विवी ने जो उच्छे नहीं पर भी नहीं पड़े अगर ये एक नई संसकर्ती अगर चल पड़ेगी तो भारतिय लोग तंत्रे के लिए अच्छी नहीं होगी कि अकल को माली जी हाईकोट में भी फिर कोई नहीं आदिस ह ही इसको एक तरह से स्वयम की जिम्मेदारी खुद को नहीं पालिका को माननी पड़ेगी और अब जो एक लोगों का जो विश्वास है उसको काईम रखना पड़ेगा तो इस पर तो यही विचार है मेरे बाकी धन्यवाद